नमस्ते शुक्रिया आदाब टेकलव जंप में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम इंटेंट्स के बारे में सीखेंगे और यह आपका थर्ड वीडियो है तो चलिए इंटेंट का एक अब्जेक्ट बनाए तो इसके अंदर आप दो आर्ग्यूमेंट डालेंगे एक दिस जो कि हमारी करेंट एक्टिवीटी को रिप्रेजेंट करेगा और दूसरे अर्ग्यूमेंट में हम अपनी दूसरी एक्टिवीटी जिसे हम ओपन करना चाते है उसे डालेंगे तो यहां पर आप इस डिस्क की जगह पर इस करेंट एक्टिविटी का नाम भी यूज़ कर सकते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और अब हमें इस इंटेंट के अंदर जो की हमारा एक मेसेज पास करने का एक जरिया है उसके अंदर हम उस सोब्जेक्ट के अंदर हम पुट एक्स्ट्रा मेथड की हником से की वेल्यू पैर में सॿ NICK पास कर देंगे यूजर नेम होगी हमारी की और उसके अंदर हमारी जो स्ट्रिंग होगी वहोगी मेसेज जो की यूजर नेम यूजर एंट्र करता है और एक लास मेंधOD जिसके अंदर आजाएगा startActivity यहां पर हम intent pass करेंगे हमारा intent का object तो यह method जो है startActivity और चलिए अब इसको run करके देखते हैं तो जैसे ही मैंने submit बटन दबाया यह next activity हमारी खुल गई है तो intent जो हमारा work कर रहा है तो चलो देखते हैं कि जो हमारे पास message आया है उसे second activity में हम उस message को receive कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए implementation हम कैसे करेंगे तो इसके लिए अब हम last activity से intent को receive करने के लिए एक intent का object बनाएं जिसमें वो intent store होगा और get get intent method को call कीजिए अब intent.get string extra से एक method होता है हमारा उसके अंदर हमारा जो भी string का नाम था वहाँ पे जैसे की username था उसे यहां पे लिखिए और अब हमारा काम क्या है जो हमारा text view है जो हमारा second activity का text view है इसके अंदर हमारे username जो है appear हो जाए तो चलिए इसकी id देखते हैं इसकी id हमारी text view बन तो एक edit एक text view के नाम का object बनाएं अब आर्डोड जावा फाइल की help से हम उस xml को map करेंगे और find view by id हमारा method है और यहां पे r.id.textview तो अब हमारे पास एक text view हमारे पास map हो चुका है अब हम उस text view के अंदर बस set text method call करके हमारा जो हमने यहां पे जो get string extra आपने लिया है उसे एक string में store करा दीजिए string message और इस message को यहां पे पास कर दीजिए अब जो है वो message set हो चुका होगा तो चलिए उस application को एक बार फिर से run करते हैं और देखते हैं क्या यह work कर रहा है तो यहां पे देखिए दूसरी activity खुल चुकी है और यहां पे user का name आ चुका है हमारे text view के अंदर तो this was about intents in android और intent जो एक message पास करने का जरिया है तो basically android में कुछ components होते हैं जैसे की activities, broadcast receiver, services, content providers तो इन components को activate करने के लिए हम intents का use करते हैं और अगले tutorial में हम अगले tutorial में हम देखते हैं कि हम क्या करेंगे, let me figure it out for you guys अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please subscribe कीजिए, like कीजिए, thank you for watching